आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं डिजिटल रिट्रेसी कोईस 2 के आंसर्स के बारे में कोईस के आंसर्स पताने से पहले मैं आपको बताना चाहते हूं कि मेहां पर कोईस के जो भी आंसर्स सेलेक करी हुई मेरी अपनी परसनल चॉइस हैं अगर आप मेरी चॉइस पतात नहीं करते तो आप की इवन उपसिस में सब्सक्रम्ण इसको कोई भी उपसिस को परफॉर्म कर सकते हैं पहली पार अगर आप मेरी चेनल पर आएं तो मेरी आपसे रिवॉस्स है कि जलए से सब्सक्राब कर दीजिए बेल आगन के विरन कॉल प्रेस कर दीजिए क्यूंकि ये कम्प्लीट लीप ही और इससे आपको मेरे आने वाले विडियो का नोटिफिकेशन टाइम से मिलता रहेगा तो चलिए अपने कोईस को शुरू करता हूँ और फिर मैं किक करकर इन सब की आंसाथ आपको बताती हूँ Magnify a Document, Control, View, Zoom, Control, Home, Found, Control, Tool, Option, Control, Ribbon, Customize, तो इसका करेक्ट आंसर है, Click, View, Zoom, अगला कोश्चिन है हमारे पास यहाँ पर, कोश्चिन नमबर 2, We can delete any file folder from computer by pressing dash key, delete, home, insert, escape, चार आपके पास, इसका correct option है, कोश्चिन नमबर 3 है हमारे पास यहाँ पर, A dash option is used to print pages in random order, print selection, print custom page, print all page, none of these, तो आपको यहाँ पर जो correct answer बताना है, वो है यहाँ पर, print selection इसका यहाँ पर correct option है, अगला कोश्चिन है हमारे पास, in word processor, if words are underlined automatically by a green line, that means data spelling mistake, grammar mistake, system mistake, or punctuation mistake, तो correct answer है, grammatical mistakes, अगला कोश्चिन है हमारे पास, कोश्चिन नमर 5, size of the file folder can be viewed from, is properties, path, name, none, तो इसका correct answer रहेगा, यहाँ पर, और आगी कोश्चिन के answers बतान से पहले मेरी आपसे request है, अगर आपने प्रिक मेरा Facebook का ग्रूप में है, कालम DSTP 2.0203 जॉइन नहीं किया है, तो जल्दी से इस ग्रूप को जॉइन करने, link description के अनर मौझूदे में, यहाँ पर, अगला कोश्चिन है, हमारा कोश्चिन नमर 6 यहाँ पर, विच अप्र फॉल्विंग इस अफांट नेम, Arial, Arial Black, Timmy Romans, All of the above, इसका correct answer है, यह सारे के सारे फांट के नाम होदे हैं, हमारे पास, करसर, blinking line is used to show the current dash on the document, color, status, type, location, तो इसके तांसर रहे का, यहाँ पर, location, अगला कोश्चिन है, हमारे पास, the shortcut key to underline the selected text is, Ctrl-U, Ctrl-V, Ctrl-O, Ctrl-N, तो इसके तांसर है, Ctrl-U, question number 9, हमारा second last question है, del key, यानि कि delete key is used to erase the text, which is on the text side of the blinking line, left, right, above, below, तो इसके तांसर रहेगा, right, अगला कोश्चिन हमारे पास, और मारा आग्टी कोश्चिन है, how a printed document will look like, we can check this using print preview, print view, print layout, print setting, तो इसके तांसर रहेगा, print preview और ये था हमारा काफी अच्छा सा digital literacy का quiz number 2, मैं उमीद करते हूँ, ये quiz आपको पसंदाया होगा, मेरा एक question यहाँ पर गलत हुआ है, जो कि मेरा एक question था यहाँ पर, जो कि हमें printer से related बताना था, custom pages में तो सक्रिक्टा उंतर था, print custom pages, मैंने print selected को select out किया था, तो आप देख सकते हो कि मैंने 9 months content किये इसको इसमें, तो आप असानी से इस video को follow करकर अपने को इसको perform कर सकते हो, पहली बार मेरे चैनल पर आयो, subscribe जबूर करो, bell icon, give a call, press करना मत बूल भूरी, complete TV और इस आप मेरे आने वाले video का notification time से मिलता रहेगा, अगर कोई और code से तो उसे रिलेटिक साइजन को जिसके solutions मेरे चैनल पर मौझूद है, में शुकरो कि आप इसे चेक करना आपने गुल्मेंट भूलो, आज की वीटे के लिए विजित नहीं, आप से मुलाकात करूंगे वीडियो में किसी और अच्छे टॉपिक के साथ तप्र के लिए मुझे दीजिए इजाजत